Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, आप लोग क्लियरली इस न्यूज आर्टिकल के अंदर पढ़ सकते हो कि organisation of petroleum exporting country के सेक्रेटरी जनरल द्वारा तेरह OPEC कंट्रीज और दूसरी जो भी फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंडेंट कंट्रीज हैं उनको एक लेटर लिखा गया 6 दिसंबर के दिन, और वो लेटर 8 दिसंबर के दिन लीक हो गया। जिस लेटर के अंदर इन्होंने क्लियरली लिखा था कि सीओपी 28 के नेगोशिएशन के अंदर कहीं भी अगर फॉसिल फ्यूल के phase out की बात होती है तो उसे रिजेक्ट कर देना, अपने स्टैंड को क्लियर रखना कि एमिशन कम करेंगे, फॉसिल फ्यूल को phase out नहीं करेंगे। इन्होंने अपने लेटर के अंदर यह भी कहा कि फॉसिल फ्यूल को phase out करने की बातों से अनड्यू और डिसप्रोपोर्शनेट प्रेशर जो है वो क्रिएट होगा, जिसकी वजह से इरिवर्सिबल कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो देखने को मिलेंगे। इन्होंने ये भी कहा कि फॉसिल फ्यूल को phase out करना केवल और केवल एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड एजेंडा है, और इस एजेंडा की वजह से हम लोग हमारे लोगों की प्रॉस्पेरिटी और भविष्य को रिस्क पे नहीं लगा सकते। इस तरीके से इन्होंने ये लेटर लिखा, जिसके बाद में विश्व भर के देश इसे डिस्गस्टिंग बता रहे हैं। कोई कह रहा है कि हम लोग तो चौकन्ना है, हम लोग शॉक हो गए, इस तरीके का लेटर भी सामने आ सकता है OPEC कंट्रियों के चीफ के द्वारा। इवन कई सारे देशों के अंदर एनवायरमेंटलिस्ट जो है वो प्रोटेस्ट करने रोड पे उतर आए हैं। ये आप क्लियरली न्यूज आर्टिकल्स के अंदर देख सकते हो। तो दोस्तों, क्या हुआ है एक्चुअल मामला, क्या ये कहना चाहते हैं, किस तरीके से OPEC का स्टैंड रहा है, भारत का फॉसिल फ्यूल के phase out के लिए क्या स्टैंड है और किस तरीके से आने वाला भविष्य दुनिया का होने वाला है, उसे मैं शुभेंद्र चौहान इस सेशन के अंदर चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एसआरसी टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लोग को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर किससे पढ़ना है, तो आप लोग unacademy की ऑफलाइन क्लासेस के अंदर जुड़ सकते हो। unacademy की ऑफलाइन क्लासेस जो है वो ऑलरेडी खुल चुकी हैं दिल्ली के करोलबाग और मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर। अगर आप ऑफलाइन सेंटर्स को विजिट करते हो, ऑफलाइन क्लासेस लेते हो, उस समय पर आपको कंसल्टेंट पूरा देता है कि देखो हम ये पढ़ाएंगे, ये करेंगे, सारी बातें आपको बताता है, और आपको फाइनली जब फीस बताए तो उसे कहना कि मैं शुभेंद्र सर का स्टूडेंट हूँ, एस आर सी टेन कोड लगा दो, तो आपको चालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप दूसरे शहर में हो, आप अभी दिल्ली या प्रयागराज नहीं जा सकते, आप चाहते हो कि घर बैठे ही आप इंक्वायरी कर पाओ कि किस तरीके के ऑफलाइन कोर्स होते हैं, किस तरीके की चीज़ें हम लोगों को मिलती हैं, क्या बेनिफिट होते हैं, वो सारी चीज़ों को अगर आपको जानना है तो नीचे मैंने गूगल फॉर्म पिन किया हुआ है, उस गूगल फॉर्म को फिल आउट कर देना, जिसके बाद हमारी टीम जो है वो आपको रीच आउट कर लेगी। चलिए दोस्तों, समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या है। देखो, जो पूरा मामला है ना वो सीओपी 28 के ड्राफ्ट के नेगोशिएशन के लिए है। अभी सीओपी 28 का ड्राफ्ट जो है वो प्रिपेयर हो रहा है और उसके नेगोशिएशन चल रहे हैं ग्लोबल स्टॉक टेक के अंदर। ये ग्लोबल स्टॉक टेक कौन से सीओपी में बना था, ये आप नीचे कमेंट करके मेरे को जवाब दोगे। जो सही जवाब देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट पिन करूंगा, ठीक है। तो ग्लोबल स्टॉक टेक के अंदर भी नेगोशिएशन चल रहा है।
दो बार इन्होंने ड्राफ्ट प्रिपेयर करके दे दिया है, उन दोनों ही ड्राफ्ट के अंदर फॉसिल फ्यूल के phase out की बात की गई है, पर फॉसिल फ्यूल के phase out की बात के साथ में नो टेक्स्ट ऑप्शन भी दिया गया है। मतलब कि जब वर्ल्ड लीडर इसके ऊपर डिस्कस करेंगे, नेगोशिएट करेंगे, जब वोटिंग होगी तो उनके पास में दो ऑप्शन रहेंगे कि या तो फॉसिल फ्यूल को phase out कर दो या फिर ये टेक्स्ट ही हटा दो, नहीं करना हमको फॉसिल फ्यूल को phase out. तो चीज यहां पर हम लोगों को देखने को मिल रही है, जिसके कारण से अभी जो OPEC के सेक्रेटरी जनरल है वो यही कहना है कि यार वो नो टेक्स्ट ऑप्शन को चूज करना, हम लोग को कोई भी फॉसिल फ्यूल का phase out नहीं करना है। अब फॉसिल फ्यूल को phase out करने का मतलब क्या है कि फॉसिल फ्यूल को धीरे धीरे करके उसका प्रयोग करना कम कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए, बंद ही करें, उसको कहा जाता है phase out. Phase down मतलब क्या, उसका प्रयोग कम करना। यहां पर बात किसकी हो रही है, फॉसिल फ्यूल को खत्म करने की, उसका प्रयोग बंद करो। अब OPEC को इससे क्या दिक्कत है, देखो OPEC नाम ही बता रहा है, organisation of petroleum exporting countries, मतलब ये वो देश है जो पेट्रोल को एक्सपोर्ट करते हैं, इनका धंधा पेट्रोल को एक्सपोर्ट कर करके चल रहा है, फॉसिल फ्यूल से चल रहा है, तो ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि यार फॉसिल फ्यूल का phase out हो। तो फिर ये क्या चाहते हैं, ये कहते हैं कि देखो फॉसिल फ्यूल के प्रयोग से एमिशन थोड़ी हो रहा है, एमिशन तो एमिशन से हो रहा है। <laughs> मतलब हमको फॉसिल फ्यूल को phase out करने की जरूरत नहीं है, हमको एमिशन कम करना है, तो हम लोग अच्छी टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हैं। मतलब, मतलब कि गाड़ी का अच्छा माइलेज वाली गाड़ी यूज कर सकते हैं ना, एक अच्छी टेक्नोलॉजी वाली चीजें यूज कर सकते हैं, ताकि क्या हो, एमिशन कम हो, क्योंकि ओवरऑल टारगेट एमिशन को कम करने का, फॉसिल फ्यूल को phase out करने का थोड़ी है। बट सीधी सी बात है कि फॉसिल फ्यूल जो है वो 80% तक एमिशन का कारण है पूरे वर्ल्ड के अंदर, तो फॉसिल फ्यूल को कम करे बगैर ये बिल्कुल ही नामुमकिन है कि आप एमिशन को कम कर दो। कुछ हद तक किया जा सकता है पर बिल्कुल कम करना वो नामुमकिन चीज है। अब OPEC के इस स्टैंड से होता क्या है, तो OPEC ना लगभग 13 देश है, वो काफी पावरफुल भी है, अच्छा खासा पैसा भी इनके पास, तो इस कारण से फर्क तो पड़ता है। ये अगर अलाइन नहीं होंगे ऐसी कंडीशन में ये फॉसिल फ्यूल का phase out कर पाना बहुत मुश्किल काम है। वहीं यहां पर यूएई आपको देखने को मिलेगा जो खुद भी OPEC का ही मेंबर है और इस बार COP28 को यही होस्ट कर रहा है। ऐसी कंडीशन में OPEC का स्टैंड और ज्यादा मायने रख जाता है। थोड़े समय पहले आपको याद होगा कि COP28 के जो प्रेसिडेंट थे सुल्तान अल जबर, ये खुद भी ऑब्वियसली यूएई से हैं, और इन्होंने कहा कि यार फॉसिल फ्यूल को जो phase out करने की चीज है वो साइंटिफिक नहीं है, और इसके ऊपर भी पेपर में फिर न्यूज मीडिया में एनवायरमेंटलिस्ट ने बहुत प्रोटेस्ट वगैरह किया था उस समय पर, जो क्लियरली दर्शाता है कि यार जो यूएई है इनका स्टैंड क्या है और OPEC कंट्रीज का स्टैंड क्या है। पर आप यहां पर एक और चीज देख सकते हो कि इस लेटर के लीक होने की वजह से दुनिया भर में इंपैक्ट क्या होने वाला है। तो सीधी सी बात है, जब COP28 के अंदर नेगोशिएशन होंगे तो OPEC देश अकेले नहीं है जो फॉसिल फ्यूल के phase out का विरोध कर रहे हैं, और भी देश हैं। अब वो देश और खुला होके फॉसिल फ्यूल के phase out के खिलाफ खड़े हो सकेंगे। COP28 के नेगोशिएशन जो है वो डीरेल हो जाएंगे।
ये चीजें हम लोगों को देखने को मिलेंगी। अब बात आती है कि क्यों देश फॉसिल फ्यूल के phase out का विरोध कर रहा है। तो देखो आप, ऐसा नहीं है कि केवल OPEC कंट्री, आपको इंडिया भी देखने को मिलेगा, इंडिया खुद भी विरोध करता है फॉसिल फ्यूल को पूरी तरीके से phase out करने का, यूएस विरोध करता है, चाइना विरोध करता है। ये कुछ बड़ी कंट्रीज हैं जो विरोध करती हैं फॉसिल फ्यूल को कंप्लीट phase out करने का। इनका कहना यह है कि देखो हमारी जो इकोनॉमीज है वो लगभग 80% तक फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंड है। पूरे वर्ल्ड के अंदर जितनी भी एनर्जी जनरेट हो रही है ना, उसका 80% भाग जो है वो फॉसिल फ्यूल पर डिपेंडेंट है। ऐसी कंडीशन में अगर आप अचानक से फॉसिल फ्यूल हटा दोगे तो ऐसा तो है नहीं हम लोग एनर्जी का यूज करना बंद कर देंगे। बिजली चाहिए हर काम के लिए। आप खुद सोचो कि आपका खुद का काम बिना बिजली के कितना हो सकता है, कुछ भी नहीं। ऐसी कंडीशन के अंदर हम लोग पूरी तरीके से फॉसिल फ्यूल को phase out नहीं कर सकते, हमको थोड़ा समय चाहिए। दूसरा ये कि अगर हम लोग फॉसिल फ्यूल को पूरी तरीके से हटा के फिर रिन्यूएबल एनर्जी बनाने जाएं तो इतना पैसा नहीं है, क्योंकि उसके अंदर लगभग 63 ट्रिलियन डॉलर लगेंगे पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर फॉसिल फ्यूल को हटा के रिन्यूएबल एनर्जी लेके आना है तो, जिसके कारण से ये विरोध करते हैं। इवन कई सारे देश ऐसे हैं जैसे OPEC कंट्रीज वगैरह, इनका कहना यह है कि हमारे पास में बहुत फॉसिल फ्यूल के रिजर्व्स हैं, हम इसको बेचते हैं, हमारा धंधा चलता है। अगर फॉसिल फ्यूल phase out हो जाएगा तो हमारा धंधा जो है वो बंद हो जाएगा। इवन कई सारे देशों का कहना यह है कि फॉसिल फ्यूल हमारे अंदर कल्चरली इनग्रेन्ड हो चुका है, उसका प्रयोग, उसके प्रयोग की हमको आदत पड़ चुकी है। अब अचानक से उसे चेंज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, जिसके कारण से कई सारे देश जो है वो फॉसिल फ्यूल के phase out का विरोध करते हैं। जब ये लोग विरोध करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ कई सारे देश हैं जो कहते हैं कि नहीं, फॉसिल फ्यूल को phase out करना जरूरी है। जैसे यहाँ पर कई सारे आइलैंड कंट्रीज, जो आपको पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज देखने को मिलेगी, इंडोनेशिया देखने को मिलेगा, ये लोग क्या है, इनका कहना यह है कि देखो फॉसिल फ्यूल के प्रयोग से एमिशन हो रहा है, climate change हो रहा है, climate change की वजह से समुद्र का लेवल जो है वो बढ़ रहा है। जब समुद्र का लेवल बढ़ रहा है तो हम तो डूब के मर जाएंगे, हमारे पास तो कुछ बचेगा ही नहीं। तो ये लोग बहुत सपोर्ट करते हैं फॉसिल फ्यूल के phase out को। इवन यूरोपियन देश पूरी तरीके से फॉसिल फ्यूल phase out को सपोर्ट नहीं करता है, ये कहता है कि कोल को phase out कर दो, क्योंकि इनकी डिपेंडेंसी कोल पे नहीं है। वहीं भारत कोल को phase out करने का पूरा विरोध करता है क्योंकि हमारी डिपेंडेंसी कोल पे है। इस तरीके की पूरी राजनीति जो है वो यहाँ पर फॉसिल फ्यूल के phase out के लिए देखने को मिलती है। अब आप कहोगे कि ठीक है, मतलब ये बात तो ठीक है, पर फॉसिल फ्यूल को phase out करने से होगा क्या? climate change जो है वो कंट्रोल होगा। हम लोग अगर कहें कि यार फॉसिल फ्यूल को phase out करने से अनप्रेसिडेंटेड इरिवर्सिबल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं कुछ देशों के लिए, पर वो देश आगे नहीं तो पीछे उन चीजों को ठीक कर लेंगे। हालांकि phase out ऐसा नहीं है कि आज बोला और कल करना है, phase out एक समय में करना है, 2040 तक, 2050 तक स्टेप्ड मैनर में phase out करना जरूरी है। वो तो हम भी मान रहे हैं कि हाँ भाई कई सारी इकोनॉमी जो है वो डिपेंडेंट है, ऐसी कंडीशन में एक समय में phase out करना है वो सारे fossil fuels का। अगर नहीं करेंगे तो भी इरिवर्सिबल कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलेंगे। जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है, दुनिया भर के लीडर को, हमको, आपको, सबको ये समझ में आने लग रहा है कि climate change रियल है। जिस तरीके के एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट देखने को मिल रहा है, इस बार ही बारिश में आप देख लो, कई सारे रीजन में बाढ़ आ रही है तो कुछ रीजन में सूखा पड़ रहा है, जिसकी वजह से कई सारे लोगों की डेथ होती है यार। मतलब अगर आप भारत के अंदर ही देखो तो 87 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है climate change की वजह से, और हर साल लगभग 5 मिलियन डेथ होती है इसी climate change की वजह से, जिसके अंदर सबसे ज्यादा डेथ एशिया के अंदर देखने को मिलती है। भारत के अंदर अधिकतर शहर क्या climate change को कंटेन करने के लिए तैयार हैं? क्या सच में हमारी खेती तैयार है climate change को अडॉप्ट करने के लिए? अचानक से तापमान जिस दिन 2 डिग्री हो जाएगा, 3 डिग्री हो जाएगा, जिस समय पे समुद्र का लेवल बढ़ने लगेगा, तो भारत खुद भी एक कोस्टल कंट्री है, तो क्या भारत के वो शायद शहर तैयार हैं इस चीज़ के लिए, या फिर अंदर के जितने भी शहर हैं वो माइग्रेशन के लिए तैयार हैं? जब बाहर के जितने भी राज्य हैं उन राज्यों से अंदर की तरफ माइग्रेशन होगा तो क्या हम लोग उसे एक्सेप्ट कर पाएंगे? नई नई बीमारियां जो हैं वो उभर के आ रही हैं, वो दिखाई दे रही हैं। ऑब्वियसली इकोनॉमी इंपॉर्टेंट है, पर ह्यूमन से ज़्यादा नहीं। हम लोगों को पहले ह्यूमन प्रोटेक्ट करना है, फिर हम लोगों को इकोनॉमी प्रोटेक्ट करना है। ओवरऑल पूरे विश्व का इंटरेस्ट यही है कि climate change को कंटेन किया जाए, किसी भी रूप से किया जाए, पर किया जाए। क्यों? क्योंकि तापमान लगातार बढ़ रहा है। ग्लोबल लेवल का टेम्परेचर 1.1 डिग्री से ऊपर जा चुका है। जुलाई 2023 दुनिया का अभी तक का सबसे गर्म महीना घोषित हो चुका है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कंसर्निंग इशू है। अभी शायद आप इस चीज को महसूस नहीं कर पा रहे होगे, पर कुछ समय बाद प्रकृति अपने आप इन चीजों को महसूस कराने लगेगी। इसी कारण से कोई बहुत अच्छे थिंकर है, उन्होंने बहुत अच्छे शब्द कहे हैं कि ये जो हमारी जनरेशन है ना, ये पहली जनरेशन है जो climate change को महसूस कर रही है, और ये वो आखिरी जनरेशन है जो climate change के लिए कुछ कर सकती है। तो हम लोगों को इसके लिए जरूर से कुछ करना चाहिए। जैसे अगर अब आप कहोगे कि सर हम अकेले क्या कर लेंगे, कर सकते हो। एनर्जी इफिशिएंट तरीकों का प्रयोग करो, अपने आसपास वाले लोगों को रोको अगर वो कहीं पानी गंदा करते हैं, पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं, एमिशन ज़्यादा करते हैं, पेट्रोल के अंदर घासलेट मिला के गाड़ी चलाते हैं, उनको रोको, उनको समझाओ। खुद भी एनर्जी इफिशिएंट तरीकों का प्रयोग करो। इन सारी चीज़ों से हाँ फ़र्क पड़ सकता है। अगर आप इन चीज़ों को अपनी बातों में लाओगे, इन चीज़ों को, ऐसी वीडियोस को, इवन जैसी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो को शेयर करोगे, लोगों के अंदर नैरेटिव्स क्रिएट होंगे कि हाँ भाई climate change को फेज आउट करना है। और जब लोगों के अंदर नैरेटिव चेंज होते हैं ना, तो अपने आप लीडर के नैरेटिव चेंज होते हैं। क्योंकि democracy is nothing, it's just a demography. जो डेमोग्राफी चाहेगी, जो लोग चाहेंगे, वही होना है आखिरी में, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो नीचे ऐसा रिटर्न कमेंट करना, ठीक है। आज के लिए इतना ही। That's all from my side. जय हिंद, जय भारत।